दोस्तों नमस्कार। राजनीति के अंदर तमाम राजनीतिक दलों के कुछ नियम और कायदे बनाए जाते हैं। राजनीतिक दल तय करते हैं कि चुनाव लड़ने के लिए जो उनके प्रत्याशी होंगे, जो कैंडिडेट्स होंगे, उनके लिए वो किस किस प्रकार के मापदंड रखेंगे। तय किया जाता है कि कैंडिडेट्स चयन के लिए वो पॉलिटिकल पार्टी किस प्रकार का नज़रिया रखेगी, कैंडिडेट्स का क्या प्रोफाइल होगा, उसकी जनता में लोकप्रियता क्या होगी, चुनाव हारने और जीतने का उनका क्या रिकॉर्ड होगा। ये बहुत सारी बातें होती हैं जिनके आधार पर पॉलिटिकल पार्टीज अपने कैंडिडेट तय करती हैं। आपसे सारी बात का जिक्र इसलिए कि पिछले कुछ दिनों से बात चल रही है खासकर congress के राजनीतिक गलियारों में, और वो बात आज एक चर्चा का रूप ले चुकी है। और चर्चा ये है कि क्या congress, जो उनके अधिवेशन में तय हुआ था कि जो नेता दो बार विधानसभा चुनाव हार चुके हों, क्या उनको आगे टिकट नहीं मिलेगा। और अगर आप देखें तो लोकसभा चुनाव में तो ऐसा होता दिखा भी सही कि भिवानी महेंद्रगढ़ सीट से किरण चौधरी की बेटी श्रुति चौधरी दो किरण चौधरी की बेटी श्रुति चौधरी जो दो बार लोकसभा का चुनाव हार गई थी, पार्टी ने उनकी टिकट पर कैंची चला दी, उनका टिकट कट गया। हालांकि किरण चौधरी बहुत आश्वस्त थी और उसी के मायने माने जाएं कि वो बाद में congress छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में चली गई। अब विधानसभा चुनाव की तैयारी है और विधानसभा चुनाव को लेकर के जिस प्रकार congress के टिकट के लिए आवेदन कर रहे हैं लोग, मैंने कल आपसे एक वीडियो शेयर किया था, आप देख सकते हैं कि 1500 से ज़्यादा लोग कल तक आवेदन कर चुके थे congress की 90 विधानसभा सीटों के लिए। और ये तो तब है कि अभी बहुत बड़ी संख्या में प्रमुख नेता जिन्होंने अभी तक आवेदन नहीं किया। अब हालांकि वो टिकट केवल आवेदन करने वालों को ही मिलेगा और या फिर चयन का उसमें नजरिया दूसरा भी होगा, ये तो बात की बात है। लेकिन जिस मुद्दे पर मैं आपके साथ चर्चा में हूं वो ये है कि क्या congress, जो बात चली है कि दो बार विधानसभा चुनाव हारने वाले लोगों को या लोकसभा चुनाव हारने वाले लोगों को, यानी कि जो नेता दो बार चुनाव हार गए उनको कंसीडर ना किया जाए। अब इस बात को लेकर के haryana के congress के राजनीतिक गलियारे के अंदर मैंने आपको पहले ही बताया कि चर्चाएं बहुत गर्म हैं, क्योंकि haryana के अंदर ऐसी कई विधानसभा सीटें हैं जहां से congress के नेता या उनका परिवार लगातार दो दो बार चुनाव हारता रहा, दो दो बार, तीन तीन बार। अब एक चीज यहां पर स्पष्ट नहीं होती जिसको लेकर के अभी थोड़ा सा संशय है, लेकिन फिर भी 15-16 सीटें ऐसी हैं कि जहां पर कोई संशय की स्थिति है ही नहीं। हाँ, तीन चार सीटें ऐसी जरूर है कि जहां पर थोड़ा संशय बनता है। तो मैं आपसे चर्चा करूंगा कि आखिर वो कौन सी विधानसभा सीटें हैं और उसके बाद में क्या congress का जो अभी टिकटों का आवंटन होगा विधानसभा के लिए, क्या इस पैमाने को मानक के रूप में रखा जाएगा।
haryana के लिए 90 विधानसभा सीटें हैं और जो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जिन विधानसभा सीटों पर congress लगातार दो तीन बार चुनाव हारती रही, उन विधानसभा सीटों में अगर देखें तो आप तो उसके अंदर अगर सबसे पहले फरीदाबाद लोकसभा की मैं आपसे बात कर लूं तो फिर पृथला विधानसभा आती है, जहां से रघुवीर सिंह तेवतिया लगातार दो बार चुनाव हारे। उसके बाद में यहाँ बड़खल विधानसभा चुनाव आती है, जहां पर लगातार दो चुनाव पिता पुत्र हारे। 2014 में महेंद्र प्रताप हारे और 2019 में उनके बेटे विजय प्रताप हारे। हालांकि महेंद्र प्रताप अभी लोकसभा का चुनाव भी हार गए और उनकी बड़खल विधानसभा सीट पर स्थिति बहुत खराब रही। अगर अगली बात करें तो फिर इसके अंदर लखन सिंगला का नाम भी आ जाता है, जो 2014 में चुनाव हार गए थे बल्लभगढ़ और 2019 में चुनाव हार गए वो ओल्ड फरीदाबाद फरीदाबाद की सीट से। इसके अंदर नाम तो फिर हथीन का भी आता है, जहां पर 2014 में चौधरी जलेब खां चुनाव हार गए, दिवंगत जलेब खां, और 2019 में उनके बेटे इजराइल चौधरी चुनाव हार गए। अगर आप देखें तो फिर नाम आता है नारनौल का, नरेंद्र सिंह वहां से चुनाव लगातार दो बार हारे। आगे चलें तो फिर जींद जिले की जुलाना विधानसभा सीट का नाम भी इसमें आएगा, वहां से धर्मेंद्र सिंह हारे, नरवाना का नाम भी आएगा, विद्या रानी हारी, फतेहाबाद का नाम भी आएगा, प्रहलाद सिंह गिल्ला खेड़ा हारे, रतिया का नाम भी आएगा, सरदार साहब जरनैल सिंह हारे, टोहाना का नाम भी आएगा, सरदार परमवीर सिंह हारे, शाहबाद का भी आएगा, अनिल कुमार हारे, गोला से दिल्लूराम बाजीगर दो बार हार गए, पटौदी से सुधीर चौधरी, सुधीर कुमार हार गए, चौधरी उदयभान के नज़दीकी रिश्तेदार हैं ये। पेहवा से अगर आगे चलें तो फिर कुरुक्षेत्र जिले की पेहवा विधानसभा सीट मनदीप सिंह हार गए, लोहारू से सोमवीर सांगवान हार गए, बाजड़ा विधानसभा सीट से रणबीर सिंह महिंद्रा दो बार चुनाव हार गए, बवानी खेड़ा से रामकिशन फौजी दो बार हो गया, और आगे चलें तो कोसली से यादवेंद्र सिंह का नाम आ जाएगा। ये तमाम नाम हैं कि जो लोग चुनाव हार गए दो बार तीन बार, इस टाइप के नाम जो हैं। हालांकि कुछ हो सकता है कुछ विधानसभा सीटें और भी हों, हमसे कुछ छूट रही हों, लेकिन ये नाम प्रमुख हैं जो मैंने आपको बताए। और इस वीडियो में आपके साथ चर्चा में हूं मैं फरीदाबाद लोकसभा को लेकर कि ये दो बार चुनाव हारने वाला आखिर मानक क्या अगर congress कसौटी पर खरा करेगी, कसौटी पर इसको कसेगी, तो फिर कितने नेताओं की सेहत पर असर पड़ सकता है। दूसरी बात ये आ जाती है कि उन विधानसभा क्षेत्रों में और कौन लोग सक्रिय हैं। तीसरी बात ये आ जाती है कि क्या इस जो दो बार हारने वाला इशू चल रहा है जो, इसमें क्या ये सामान्य कैंडिडेट्स के लिए होगा और या फिर जिनकी पैरवी बड़े नेता कर रहे होंगे। क्योंकि अगर नाम फरीदाबाद का मैं आपसे जिक्र कर रहा हूं तो सभी नेता जिनकी आपसे मैं बात करूंगा वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के बहुत नज़दीक हैं। उस स्थिति में क्या होगा? अब आपको मैं बता रहा था कि जो दो बार विधानसभा चुनाव हारने का है, तो सबसे पहले तो उसमें पृथला विधानसभा से लें तो चौधरी रघुवीर सिंह तेवतिया 2014 और 2019 लगातार दो चुनाव हार गए।
2009 में वो विधानसभा चुनाव जीते थे, विधायक बने थे। 2014 और 19 जब दोनों बार भारतीय जनता पार्टी की haryana में सरकार बनी तो 2014 में तो बहुजन समाज पार्टी चुनाव जीत गई वहाँ से, पृथला विधानसभा सीट से टेकचंद शर्मा चुनाव जीत गए और 2019 के चुनाव में निर्दलीय चुनाव जीत गए नैनपाल रावत। और 2019 में तो जो जो हार जीत का फर्क था, मार्जिन था, वो भी बहुत बड़ा हो गया, लगभग सोलह एक हज़ार वोट से रघुवीर सिंह तेवतिया चुनाव हारे। अब अगर बात आ जाती है 2024 की चुनाव की, तो 2024 का लोकसभा चुनाव अभी हाल ही में संपन्न हुआ और लोकसभा चुनाव में पृथला विधानसभा से महेंद्र प्रताप जो कैंडिडेट थे लोकसभा के, वो जीत कर गए लगभग साढ़े सात हज़ार, आठ हज़ार वोट के बीच में। अब बात यह आती है कि जब वो लोकसभा चुनाव जीत कर गए तो फिर पृथला में स्थिति मजबूत हो गई, इसका मतलब congress की, और रघुवीर सिंह तेवतिया उसका श्रेय लेते हैं या रघुवीर सिंह तेवतिया को श्रेय उसका जाता है। रघुवीर सिंह तेवतिया ही पूरी तरह सक्रिय थे महेंद्र प्रताप के साथ में। बाकी congress के अंदर और भी तमाम नेता हैं और जो बाकी के नेता हैं जो टिकट की दावेदारी कर रहे हैं वो आजकल इस बात को लेकर के बहुत बड़ी चर्चा दे रहे हैं और उस चर्चा को हवा दे रहे हैं कि दो बार चुनाव हारने के कारण चौधरी रघुवीर सिंह तेवतिया की टिकट पर खतरा हो सकता है। मैंने आपको बताया कि अगर ये बात आ जाती है कि जिनके साथ में बड़े पॉलिटिकल नेताओं का अगर उनको कोई वरद हस्त है तो क्या वहाँ भी ये बात जाएगी। और दूसरी बात कि रघुवीर सिंह तेवतिया ने दिखाया कि 2024 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने पूरी मेहनत करके पार्टी को आगे लेकर के गए। अगर ये वाली बात आती है तो फिर उनके प्रति सॉफ्ट कॉर्नर हो जाएगा पार्टी आला कमान का, क्योंकि महेंद्र प्रताप भी उनको समर्थन देंगे, भूपेंद्र सिंह हुड्डा उनका समर्थन पहले से करते ही हैं। अब अगर अगले में नेता की बात करूँ तो वो फिर अगले नेता फरीदाबाद लोकसभा में लखन कुमार सिंगला हैं। लखन कुमार सिंगला भी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बहुत नज़दीक हैं, खुद को हुड्डा साहब का वो हनुमान बताते हैं। लखन कुमार सिंगला और उनके बेटे रोहित सिंगला दोनों, लखन कुमार सिंगला और उनके बेटे नितिन सिंगला दोनों पूरी तरह सक्रिय हैं congress पार्टी के अंदर। लखन सिंगला ने भी इस चुनाव में, लोकसभा चुनाव में पार्टी का जो भारतीय लखन कुमार सिंगला ने भी इस चुनाव में, यानी कि जो लोकसभा चुनाव के अंदर congress पार्टी का और कैंडिडेट महेंद्र प्रताप सिंह का दामन बड़ी मजबूती से थामे रखा। हालाँकि फरीदाबाद विधानसभा सीट पर पार्टी प्रत्याशी महेंद्र प्रताप चुनाव हारे और उनकी हार भी बड़ी थी, लेकिन इसके बावजूद भी लखन कुमार सिंगला ने वहां पर जो बताया जाता है कि वहां पर लखन कुमार सिंगला के कार्य को नज़रअंदाज भी नहीं किया जा सकता। लेकिन बात यह आ जाती है कि लखन कुमार सिंगला दो बार चुनाव हारे हैं लगातार। 2014 में लखन कुमार सिंगला को फरीदाबाद से वो टिकट मांगते थे, लेकिन फरीदाबाद की जगह उनको भेजा गया था बल्लभगढ़ विधानसभा में। बल्लभगढ़ विधानसभा से चुनाव लड़े थे लखन सिंगला और वहां पर वो हार गए थे। उसके बाद उनको 2019 में विधानसभा का टिकट मिला फरीदाबाद से।
फरीदाबाद विधानसभा का भी चुनाव लड़ा और वहाँ भी हार गए। अब तैयारी आजकल लखन कुमार सिंगला फिर से फरीदाबाद के लिए कर रहे हैं, लेकिन अगर यहाँ जो मैंने आपको बताया कि वो दो बार हारने वाला फैक्टर कितना प्रभावी होगा और जो मैंने आपको बताया कि पार्टी के बड़े नेता कितनी सपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि चौधरी उदय भान के और चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के लखन कुमार सिंगला बहुत नज़दीक माने जाते हैं। अब अगर तीसरा नाम मैं आपसे जिक्र करूं तो फिर तीसरा नाम आएगा इसके अंदर बड़खल विधानसभा सीट का, और बड़खल विधानसभा सीट से मैं इसमें नाम आएगा महेंद्र प्रताप, जो लोकसभा के कैंडिडेट थे, और उनके बेटे विजय प्रताप का। महेंद्र प्रताप जी को टिकट मिला था विधानसभा चुनाव के लिए 2014 में। 2009 में विधायक बने थे वहां से महेंद्र प्रताप बड़खल से, सीमा त्रिखा को हरा करके, और 2014 में सीमा त्रिखा ने हरा दिया था महेंद्र प्रताप जी को बड़े अंतर से। 2014 में महेंद्र प्रताप जी विधानसभा का चुनाव हारने के बाद पॉलिटिकल रूप से वो पूरी तरह सक्रिय नहीं रहे और उन्होंने अपने बेटे विजय प्रताप को बागडोर सौंप दी। विजय प्रताप कैंडिडेट हुए 2019 के विधानसभा चुनाव में बड़खल विधानसभा से, लेकिन विजय प्रताप को भी सीमा त्रिखा ने चुनाव में हरा दिया, यानी कि पहली हार पिता की हुई और दूसरी हार बेटे की हुई। अब 2024 का जब लोकसभा चुनाव हुआ तो लोकसभा चुनाव में भी महेंद्र प्रताप जी को कांग्रेस ने कैंडिडेट बनाया लोकसभा का। महेंद्र प्रताप जी ने मुकाबला खूब अच्छे से किया, लेकिन इसके बावजूद महेंद्र प्रताप लोकसभा का चुनाव जीत नहीं सके। लगभग एक लाख अड़सठ सत्तर हजार वोट से कृष्णपाल गुर्जर चुनाव जीत गए, सांसद बन गए। अब दूसरी बात यह आ जाती है दोस्तों कि महेंद्र प्रताप जी चुनाव तो हारे, लेकिन इसके साथ साथ ही अपनी विधानसभा जो उनकी बड़खल विधानसभा है, वहां का प्रदर्शन बहुत ही ज़्यादा खराब रहा। बड़खल विधानसभा से वो जो मार्जिन रहा कृष्णपाल गुर्जर के जीतने का और महेंद्र प्रताप जी जो हारे, वो बड़े अंतर से चुनाव बड़खल से हारे। इसलिए बड़खल विधानसभा पर क्योंकि तीन चुनाव लगातार हारने का, अब भले ही महेंद्र प्रताप जी चुनाव दो हारे हैं और एक विजय प्रताप हारे हैं, लेकिन महेंद्र प्रताप जी का चुनाव सारा जो संभालते हैं वो विजय प्रताप ही संभालते थे। इस लिहाज से देखें तो क्या उन पर भी कोई असर आएगा? और अगर मैं चौथी आपसे सीट की बात करूं तो फिर वो हथीन विधानसभा आती है। हथीन विधानसभा जहां से कि मोहम्मद इजराइल तैयारी कर रहे हैं कांग्रेस की तरफ से। इजराइल मोहम्मद पिछली बार भी कैंडिडेट थे 2019 में और वो चुनाव हार गए परवीन डागर से, दूसरे स्थान पर रहे, परवीन डागर चुनाव जीत गए यहाँ से। उससे पहले चुनाव हुआ था जो 2014 में विधानसभा का, और 2014 के विधानसभा चुनाव में मोहम्मद इजराइल के पिता चौधरी जलेब खां कैंडिडेट थे। चौधरी जलेब खां 2009 में निर्दलीय विधायक बने थे और उन्होंने कांग्रेस को समर्थन दिया था, कांग्रेस को सपोर्ट किया था और कांग्रेस को समर्थन देते हुए उनको बनाया गया था संसदीय सचिव haryana के अंदर। चौधरी जलेब खां बाद में 2014 में उनको कांग्रेस ने अपना विधानसभा का प्रत्याशी बनाया, विधानसभा का उनको टिकट दिया, लेकिन चौधरी जलेब खां चुनाव हार गए और केहर सिंह रावत इंडियन नेशनल लोकदल से चुनाव जीत गए।
और अब फिर 2019 में मोहम्मद इजराइल को टिकट मिला, लेकिन मोहम्मद इजराइल भी चुनाव हार गए। आपको हथीन विधानसभा के बारे में वैसे मैं अगले वीडियो में एक और भी चर्चा करूंगा, बताऊंगा कि हथीन का सिनेरियो क्या है। लेकिन ये ज़रूर है कि जो दो बार चुनाव हारने का, अब एक तो बात ये ज़रूर आएगी कि ये स्पष्ट नहीं है कि जो नेता चुनाव हारे क्या परिवार पर बात आती है कि एक परिवार से हारे कितने लोग हारे। अगर ये नहीं आता तो क्या ये आता है कि एक ही नेता क्या दो विधानसभा सीटों से हारे, क्योंकि लखन कुमार सिंगला पर आती है बात। अगर परिवार की बात आती है तो चौधरी महेंद्र प्रताप और उनके बेटे विजय प्रताप पर बात आती है, चौधरी जलेब खान और उनके बेटे मोहम्मद इजराइल पर बात आती है। और लेकिन एक ही विधानसभा सीट से दो बार हारने की बात आती है तो वो फिर ऐसे कैंडिडेट रघुवीर सिंह तेवतिया हैं पृथला विधानसभा में। अब क्या कांग्रेस ने जो मानक बनाया है दो बार नेताओं के चुनाव हारने का या दो बार से ज़्यादा हारने का कि भाई उनको टिकट ना दिया जाए, वो फरीदाबाद के अंदर कितना प्रभावी रहेगा, कितने नेताओं को प्रभावित कर सकता है, बड़ा सवाल चल पड़ा है ये। उस श्रेणी के अंदर कौन से नेता आ सकते हैं, उस श्रेणी के अंदर कौन से नेताओं को पार्टी ले सकती है। और सबसे प्रमुख सवाल कि क्या ऐसे नेता जिन पर कि दो बार चुनाव हारने की तोहमत या बात चल रही है, उनके लिए अगर पार्टी के बड़े नेता कोई उनका समर्थन करते हैं या उनके लिए टिकट के लिए वीटो पावर यूज करते हैं, तो क्या कोई ऐसी वीटो पावर यूज हो सकती है? कमेंट्स बॉक्स में आप भी जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।